नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं NDC News मैं हूँ आपके साथ अरचना कौशल जो आपके लिए लेकर आती है हर बार कुछ चटपड़ी और स्पेशल स्टोरीज तो दोस्तों आज आपके लिए क्या है स्पेशल आईए देखते हैं हर धरम में शादी का विशेश मात्व है और खास कर हिंदू धरम में विवाहा सिर्फ एक परमपरा नहीं बल्कि इसमें कई सारी ऐसी रस्मे हैं जो अपने आप में खास है हल्दी संगीत वर्माला से लेकर विदाई तक के बीच बहुत सी रस्मे होती हैं जिने हम देखतें तो बहुत बार हैं पर इनका सही अर्थ हमें नहीं पता होता आपने गौर किया होगा शादी में विदाई के दुरान लड़की थाल मैंसे चावल लेकर पीछे की तरफ फैंकती है और फिर पीछे मुड़कर नहीं देखती ये चावल फैंकनी की रस्में शादी की सबसे अंतिम और बेहद महत्वपुन रस्म होती है साथ ही आपको बता दें कि जब लड़की विदाई के समय चावल पीछे की तरफ फैंकती है तो लड़की के माता पिता या घर का कोई बड़ा सदस्ते उससे अपनी जोली में इकठा कर लेता है तो आकरिकार क्या है इस रस्म का महत्व और ये क्यों निभाई जाती है आईए जानते हैं इसकी वज़ा आपकी जानकारे के लिए बता दें कि विदाई की समय दुलहन अपने हातों में चावल या फिर चावल और बताशे दोनों ही चीज़ें पीछे की और फैंकती है बतादें कि लड़की के विदा होने के बाद ये अनपूरे घर में ढाला जाता है जी हां दरवेली दुलहन अपने ससुराल पहुंचती है तो दरवाजे पर पूज़ा करके दूलहा और दुलहन का स्वागत भी चावलो से ही किया जाता है यानि अगर हम सीधे शब्दों में कहें तो लड़की की विदाई के समय चावलों का काफी महत्व होता है इस रस्म को निभाने के पीछे का मतलब ये है कि नए दमपती के जीवन में हमेशा खुशाली बनी रहें इसी के लावा ऐसा माना जाता है कि चावल फैंकने से नए दमपती को संतान सुख की प्राप्ती होती है और उनके भागे में भी हमेशा वृधी होती रहती है इसी के लावा कुछ लोग वधु की जोली में हल्दी और चावल भी डालते हैं जिसका मतलब ये होता है कि बहु के रूप में जो लक्षमी घर में आ रही है वो हमेशा घर की सुख समरिधी बनाए रखें वैसे आपको बता दें कि विदाई के समय लड़की के चावल फैंकने का मतलब ये भी होता है कि वो अपने माता-पिता का शुक्रियादा कर रही है और साथ ही अपने जीवन की नकरास्मक्ता को बहार फैंक रही है ताकि उसका आने वाला जीवन हमेशा खुशाल रही